तो दोस्तों जैसे कि आप सबने देखी होगी जो हमारे हमने प्रीवियस वीडियोस बनाई थी Samsung washing machine W W eight zero T five zero four D A N पे, तो जिस जिसमें हमने बताया था फुल रिव्यू, हमने unboxing भी उसमें करी थी, साथ ही साथ फुल डेमोस्ट्रेशन हमने दिया था जिसमें कि क्या क्या फीचर को आप कैसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने वो अब तक नहीं देखी तो उन्हें ज़रूर जाके देख ले। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप स्मार्ट थिंग्स ऐप है उसको आप कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, कैसे आप उससे अपनी मशीन को कंट्रोल कर सकते हैं, क्या क्या उसके प्रोसेसेस होंगे, सब कुछ मैं आज आपको डिटेल में बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो मेक श्योर हमारी वीडियो को आप एंड तक देखना ना भूलें। तो दोस्तों my name is Akshit, welcome back to my YouTube channel. So let's get started.
तो दोस्तों हम यहाँ पे अपने स्क्रीन पे आ चुके हैं। स्क्रीन पे तो हम आ चुके हैं। तो फटाफट मैं सबसे पहले आपको बता दूँ, सबसे पहले आपको स्मार्ट थिंग्स ऐप है वो डाउनलोड करना होगा। तो हम अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं, हम इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे। तो जैसे आपके पास ये लेआउट खुलेगा, यहाँ पे आपको लिखना होगा स्मार्ट थिंग्स। स्मार्ट थिंग्स जैसे कि आ गया तो मैं इसको सर्च कर लेता हूँ। तो आपको सामने दिख रहा होगा कि हमारा जो स्मार्ट थिंग्स ऐप है ये आ चुका है। तो मैं इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देता हूँ, तो हमारा ये इंस्टॉल अब हो जाएगा।
तो दोस्तों हमारा जो स्मार्ट थिंग्स ऐप है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो फटाफट से भी काम करते हैं, हम इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन से यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया तो हमारा जो ऐप है ओपन होने लग रहा है, जैसे कि आपको सामने दिख रहा होगा introducing the new smart things. तो दोस्तों यहाँ पे आपको next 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 start पे हमने क्लिक कर दिया। तो लोकेशन आपको करने को कहेगा, तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप कर दीजिए और allow only while using the app, यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। और साथ ही साथ अब आपको करना क्या है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको साइन इन करना होगा। तो यहाँ पे फेवरेट्स के राइट साइड में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा कि साइन इन का, तो यहाँ पे साइन इन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पे साइन इन से पे क्लिक करेंगे, उस पे क्लिक करने के बाद ये आपका कोई एक ऐसा अकाउंट मांगेगा जो कि आपका अपना सैमसंग अकाउंट होगा। जो कि आपने सैमसंग अकाउंट अगर आपका नहीं है तो आप उसको ज़रूर बना लें। तो यहाँ पे मेरा सैमसंग अकाउंट है, जैसे कि आपको यहाँ पे सामने दिख रहा होगा। तो मैं यहीं पे इसको कंटिन्यू कर सकता हूँ। जैसे आप सैमसंग अकाउंट बना लेंगे उसके बाद अगर आप इसको यहाँ पे लॉगिन करते हैं तो आराम से लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक किया है, यहाँ पे ये कुछ ऑप्शंस हमारे सामने खुल के आए हैं। तो यहाँ पे मैं अपने जो आपको डिवाइस ऑप्शन दिख रहा होगा, ऐड टू my home के नीचे की साइड आपको एक डिवाइस का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे आप डिवाइस पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ मैंने डिवाइस पे क्लिक कर दिया है। डिवाइस पे क्लिक करने के बाद मैं आपको बताऊँ तो इसमें आपको किस तरीके का आपका अप्लायंस है, मतलब वॉशिंग मशीन, एयर, कुछ भी आप इसमें काफ़ी सारी चीज़ आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ से हम सेलेक्ट करते हैं अपना वॉशिंग मशीन।
आपको यहाँ पर ढूंढना होगा कि आपकी जो washing machine है वो है यहाँ पे आपको कहाँ पे मिलेगी। ये वॉशर यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है और यहाँ पे जो वॉशर की जो कंपनी है वो भी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो हमें यहीं पे ही क्लिक करना होगा। तो इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे सैमसंग, यहाँ पे tap the button below to see all the device supported in India. यहाँ पे सपोर्टेड डिवाइसेस पे हमें क्लिक करना होगा, जैसे कि इन्होंने यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ भी है। तो हम यहाँ पे सपोर्टेड डिवाइस पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों आपको अपने जो washing machine है उसका मॉडल नंबर याद होना काफ़ी ज़रूरी है जब आप इसको लॉगिन करते हैं, मतलब या आप स्मार्ट थिंग्स को चलाते हैं। तो जो हमारा washing machine का जो मॉडल है मैं आपको एक बार फिर से बता दूँ, W W eight zero T five zero four D A N, ये हमारा washing machine का मॉडल है। तो यहाँ पे मैं ज़रा washing machine का मॉडल ज़रा देख लेता हूँ कि कहाँ हमें देखने को मिलता है। आप ऐसे सर्च इसको ढूंढ सकते हैं, या फिर आप जैसे कि ये हमारा washing machine का मॉडल है, ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो ये बिल्कुल ही ये जो ऑप्शन है हमारा, ये हमारा washing machine है W W eight zero T five four zero D N front load with A I control smart things connectivity, ये हमें देखने को मिलता है। आठ किलो की हमारी washing machine है। तो इस पर मैं ज़रा क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही इस पर हम क्लिक करते हैं यहाँ पे गेटिंग एवरीथिंग रेडी आ रहा है, let's get started with your washer यहाँ पे लिखा आ रहा है। तो यहाँ पे स्टार्ट पे हम क्लिक कर देते हैं। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद लोकेशन आप डाल दीजिए, या तो कोई भी लोकेशन अपनी ऑफिस कुछ भी आप डाल सकते हैं जो भी आप रहते हैं। तो my home मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया, जो रूम है वो लिविंग रूम, या आप कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा इतना बड़ा अंतर नहीं पड़ने वाला। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही जैसा कि इन्होंने यहाँ पे बोला है, turn on your washer then press and hold the smart control button for more than three seconds until A P appears. More than three seconds मतलब तीन सेकेंड से ज़्यादा तक आपको तब तक प्रेस करके रखना होगा जब तक ए पी लिखा नहीं आ जाता। तो मैं फटाफट से एक काम करता हूँ, इसको कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं सबसे पहले हम चलते हैं अपने washing machine पे, मैं आपको बिल्कुल स्क्रीन के पास लेके आ जाता हूँ।
तो दोस्तों ये आपको washing machine हमारी दिख रही है। मैं इसको एक काम करता हूँ, फटाफट से ऑन कर लेता हूँ। इसको प्रेस करने से हमारी जो washing machine है ऑन हो चुकी है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। तो अब वो बटन है कौन सा, ये आपका बटन है स्मार्ट कंट्रोल का, यहाँ आपको देखने को मिलता है। तो आपको उसको थ्री सेकेंड से ज़्यादा तक प्रेस करके रखना होगा। मैं इसको थ्री थ्री सेकेंड से ज़्यादा तक प्रेस करके रखता हूँ। जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो ए पी है वो लिखा आ चुका है। तो हम दोबारा अपनी स्क्रीन पे वापस चलते हैं और देखते हैं कि क्या अब हमें आगे करना हो।
दोस्तों यहाँ हमारा जो ए पी है वो तो लिखा आ ही चुका है। अब आगे हमें क्या करना होगा वो मैं आपको बताता हूँ। मैं अपने स्क्रीन पे हम आ चुके हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आपको दिख रहा होगा, अगर मैं इसको थोड़ा सा पास लेके गया हूँ ये, उसके बाद ही हमें देखने को मिल गया है एकदम से कनेक्टिंग the device लिखा आया था, फिर उसके बाद ये कनेक्ट हो चुका। तो अब यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे, जैसे कि मैंने लॉगिन कर लिया था, तो मैं यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। अगर आप कैंसिल कर देंगे तो आपका कनेक्ट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करते कनेक्टिंग टू your washer लिखा आ चुका है। अब यहाँ पे device to use with smart things पे यहाँ पे लिखा आ चुका है। यहाँ पे कनेक्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो अभी यहाँ पे कुछ डिवाइसेस आएंगे, तो यहाँ पे देखते हैं अभी होता क्या है और मैं आगे के सारे स्टेप्स आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे हमारा जो वॉशर है उसका नाम लिखा आ चुका है, तो हमें यहाँ पे इस पर अब क्लिक करना होगा वॉशर पे। यहाँ पे ऑथेंटिकेटिंग लिखा है, O P I P address भी हमारा कनेक्ट हो चुका है, कनेक्टिंग टू your washer लिखा आ रहा है। यहाँ पे टॉप में अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे कनेक्टिंग लिखा आ रहा है और यहाँ पे डिवाइस is already registered यहाँ पे लिखा आ रहा है। यहाँ पे सामने हमें ये भी लिखा हुआ दिख रहा है कि this device is already registered to your account, do you want to register the device again. तो दोस्तों यहाँ जो मैंने अपना डिवाइस है वो पहले से ही रजिस्टर कर रखा था, तो यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, उसको फटाफट से कंटिन्यू कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने कंटिन्यू कर दिया है और यहाँ पे अब लिखा रहा है on your washer please start please press the smart control button. इसने कहा है कि स्मार्ट कंट्रोल बटन को आपको सिर्फ प्रेस करना होगा, होल्ड नहीं करना है। तो अब हम काम करते हैं, फटाफट से अपने दोबारा से जो washing machine है उसके स्क्रीन पर आ जाते हैं। तो मैं अब आपको दिखा देता हूँ कि आपको करना कैसे होगा। दोस्तों हम अपनी स्क्रीन पर तो आ चुके हैं। हमारा स्मार्ट कंट्रोल बटन जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे इसको सिर्फ एक बार प्रेस करना है। ऐसे मैंने इसको प्रेस कर दिया है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। तो दोस्तों जैसे कि आपके सामने यहाँ लिखा आ रहा होगा अकाउंट रीसेट कंप्लीट, हमारे सामने लिखा आया है। You will taken to the next step to confirm the connection to this device. अब हम नेक्स्ट स्टेप पे जाने वाले हैं अपने फाइनल स्टेप पे। तो हम यहाँ पे इसको ओके कर देते हैं। यहाँ पे ओके करने के बाद कनेक्टिंग टू वॉशर ज़रूर फिर से लिखा आ रहा है। यहाँ पे जो हमारा वॉशर है वो लगभग जो है हमारा जो स्मार्ट थिंग्स ऐप है उससे कनेक्ट हो चुका है। अगर मैं आपको बताऊं और मैं दिखाऊं तो यहाँ पे जो आ, मैं अगर आपको मशीन के स्क्रीन पे लेके जाऊं तो यहाँ पे कनेक्टिंग लिखा आ रहा है, आपको सामने दिख रहा होगा। मैं आपको थोड़ा सा पास ले जाके दिखा देता हूँ। जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कनेक्टिंग लिखा आ रहा है। तो हम दोबारा वापस अपनी स्क्रीन पर चलते हैं। अब यहाँ पे लिखा आ रहा है कि हमको जो वाईफाई नेटवर्क है वो सेलेक्ट करना होगा कि अब हमारा कौन सा वाईफाई नेटवर्क से हमें करना है। तो हम यहाँ पे जो मेरा नेटवर्क है उससे हम कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे हम ज़रा मैं इसका पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाल दिया और यहाँ पे मैंने कनेक्ट पे क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पे लिखा साफ हमारे सामने you are almost there, your washer is being registered to your Samsung account. तो हमारा जो वॉशर है वो सैमसंग अकाउंट से रजिस्टर होने ही वाला है, कुछ ही हम सेकंड्स दूर हैं उससे। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे भी आपको कनेक्टिंग लिखा हुआ दिख रहा है। साथ ही साथ हम यहाँ से अपना डिवाइस नेम है वो रख सकते हैं। जैसे कि यहाँ मेरे डिवाइस नेम मैंने यहाँ पे रख दिया है washing machine.
डिवाइस नेम आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, सेट एज फेवरेट भी आप यहाँ से कर सकते हैं इसको। और यहाँ से आप डन पे क्लिक कर दीजिए। डन पे क्लिक जैसे ही हम करेंगे, डन पे क्लिक करने के बाद ये जो हमारा जो डिवाइस है वो फुल रजिस्टर हो चुका है। वॉशिंग मशीन जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये वॉशिंग मशीन जो है उसके नीचे रेडी लिखा आ चुका है। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो यहाँ पे ए, बिल्कुल जो हमारा जो कनेक्ट है वॉशिंग मशीन से वो हो चुका है हमारा ऐप। तो दोस्तों जो हमारा डिवाइस है वो रजिस्टर तो हो चुका है। रजिस्टर होने के बाद मैं आपको एक इंपॉर्टेंट स्टेप बताना चाहता हूँ। वो क्या इंपॉर्टेंट स्टेप है, सबसे पहले मैं आपको जो हमारे वॉशिंग मशीन है उसके स्क्रीन के पास लेके चलता हूँ, क्योंकि वो उसी से रिलेटेड हमें देखने को मिलता है। दोस्तों हम अपने मशीन के स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो यहाँ पे जो हमारा स्मार्ट कंट्रोल का बटन है हमें उसको एक बार प्रेस करना होगा और यहाँ जो हमारा स्मार्ट कंट्रोल है वो ऑन हो चुका है। अब हम अपने ऐप से अब इसको आराम से एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि एक मोबाइल और का साइन बना रहा है यहाँ पे, और एक कुछ लॉक टाइप का साइन बना रहा है। जो हमारा स्मार्ट कंट्रोल है वो ऑन हो चुका है। तो अब हम क्या एक काम करते हैं, फटाफट से अपने दोबारा मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं कैसे मशीन अब चलती है और क्या क्या इसमें हमें फीचर देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ तो अब अपने स्क्रीन पे आ चुके हैं मोबाइल के। तो यहाँ पे जो वॉशिंग मशीन के नीचे रेडी ऐसे कुछ लिखा आ रहा है, हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि हमने जो स्मार्ट कंट्रोल था हमें वो ऑन करना पड़ता है। आप उसको ऑन करके जाके आप बाहर से भी उसको ऑपरेट कर सकते हैं। साथ ही साथ मैंने वो ऑन करते हैं, अपने हम स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो यहाँ पे हमारा जो वॉशिंग मशीन है, my home living room washing machine है, वो रेडी है, बिल्कुल रेडी। तो अगर हम यहाँ से हम लॉन्ड्री पैनल का ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है, डेली वॉश, और हमें काफ़ी सारे ऑप्शंस हमें देखने को मिल जाते हैं।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है या फिर नहीं भी आई पसंद तो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा क्या हम वीडियो में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, क्या हमारी वीडियो में आपको खास बात देखने को मिली है, या फिर क्या आपके अगर कोई डाउट्स हैं या फिर आपको कोई भी क्वेरी है तो हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।